Hello guys, welcome to another part of web designing course. तो गाइज इस पार्ट में हम लोग सीखेंगे एच टी एम एल आइकन्स के बारे में। ये पार्ट बेसिकली वही एच टी एम एल आइकन्स के बारे में पूरी की पूरी क्लास होगी। और मैं आपको बता दूं, आपने बहुत सारी साइट्स देखी होगी जिस जिस साइट के अंदर आपको आइकन्स दिख रहा होगा और इमेज वगैरह दिख रहा होगा। बहुत सारी ऐसी होती है जो कि आइकन्स यूज करते हैं। ओके, और आइकन्स और इमेज अगर हम लोग हमारे साइट में ऐड करें, मतलब मेनू बार के अंदर अगर हम लोग आइकन्स, ये देखो मान लो ये एक आइकन्स है, ओके, नहीं तो ये देखो ये एक आइकन है। अगर हम लोग उस आइकॉन को ऐड करेंगे तो क्या होगा, हमारा जो स्पेस होगी वो तो बिल्कुल इंक्रीज नहीं होगा। उसके साथ ही अगर हम लोग इमेज यूज़ करेंगे तो कुछ स्पेस वो कंज्यूम करेगा। ओके, बट अगर एच टी एम एल की जो आइकन्स वगैरह अगर हम लोग यूज़ करते हैं तो बिल्कुल भी वो स्पेस कंज्यूम नहीं करेगा। ओके, नहीं लेगा स्पेस, है ना। तो आज हम लोग सीखेंगे कि हमारी साइट के अंदर हम लोग कैसे जो कि आइकन्स को ऐड कर सकते हैं। ओके, और अगर हम लोग एक बात और कि अगर हम लोग आइकन्स वगैरह यूज़ करते हैं तो हम लोग को ये फ़ायदा होगा कि हमारा जो साइट को लोडिंग स्पीड है ना वो इंक्रीज़ नहीं होगा। ओके, तो लोडिंग स्पीड जैसे हमारी जो साइट के अंदर अच्छा होना चाहिए, तो इसीलिए हम लोग आइकन्स को यूज़ करेंगे, एच टी एम एल कोड को यूज़ करेंगे, तो हमारा लोडिंग स्पीड बहुत ज़्यादा क्वालिटी बन जाएगी। ओके, तो अभी हम लोग क्या करेंगे, ये मैंने बेसिक स्ट्रक्चर बना ली है और उसके बाद हम लोग और सारी चीज़ यहाँ पे ऐड करेंगे। तो पहले मैं बता दूं आपको, अगर आप लोग आइकन्स वगैरह ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पे एक साइट है जिसका नाम है font awesome dot com. Okay, इस साइट के अंदर अगर हम लोग जाएंगे ना तो हम लोग को बहुत सारे आइकन्स वगैरह मिलने मिल जाएगी जो कि हमारी ज़रूरत होगी। ओके, बहुत सारे आइकन्स वगैरह हैं। यहाँ पे आपको पेड प्लान भी मिलेगी मिलेगी फ्री प्लान्स भी मिल जाएगी। ओके, बट आप लोग ये फ्री प्लान यूज़ करो। ओके, और यहाँ पे मैं बता दूं आपको और एक चीज़, ये जो चीज़ है ना, यहाँ पे एक कोड बन, यहाँ पे ये जो साइट हम लोग को देता है, अगर ये कोड हम लोग पेस्ट नहीं करेंगे तो जितने भी आइकन्स हम लोग वहाँ पे ऐड करेंगे वो शो नहीं करेगा। ओके, तो ये कोड आपको कहाँ मिलेगा उसके बारे में मैं बताऊंगा। उससे पहले हम लोग पहले देख लेते हैं वो कैसे काम करता है। ओके, तो हम लोग ये कोड को कॉपी कर लेते हैं, हमारी साइट के अंदर यहाँ पे पेस्ट करना ही करना पड़ेगा। ओके, अगर ये कोड हम लोग पेस्ट नहीं करेंगे तो हमारी साइट के अंदर ओके जो भी हम लोग यहाँ पे इनपुट देंगे अब वो आउटपुट नहीं देगा। ओके, तो पहले उस कोड को हम लोग कॉपी करते हैं और मान लो यहाँ पे वो रहा आइकन रहा। ओके, आपको कोई से भी आइकन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही वो आइकन के ऊपर क्लिक करो ना, आपको नीचे एक कोड यहाँ पे देखने को मिल जाएगी जो कि एच टी एम एल की कोड है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। बस उसे कॉपी करो और लाके यहाँ पे बॉडी सेक्शन के अंदर पेस्ट करो। सेव करा मैंने और ऑल्ट एल वो जो कि शॉर्टकट की है आउटपुट दिखने का। ओके, तो यहाँ पे उसके आउटपुट आप लोग देख सकते हो। ये रही इसके आउटपुट जो कि हम लोगों ने ये जो आइकन को अभी हम लोगों ने आइकन की कोड हम लोगों ने हमारी जो बॉडी के अंदर पेस्ट किया, ये है वो आइकन। ओके, अगर हम लोग ये कोड पेस्ट नहीं करेंगे, मान लो इस कोड को हम लोग अभी डिलीट करते हैं। ओके, ये कोड को हम लोग अभी डिलीट करते हैं तो अभी मैंने उसकी आउटपुट आपको दिखा दूँ, यहाँ पे आपको कुछ भी आउटपुट देखने को नहीं मिलेगी। ये देखो, क्योंकि अगर आप लोग ये कोड पेस्ट नहीं करोगे ना तो वो उसकी आउटपुट बिल्कुल भी नहीं दिखाएगा। तो इसलिए आपको ये कोड बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, नहीं तो मैं डिस्क्रिप्शन पर ये कोड दे दूंगा आपको। ओके, आप लोग इजी से यहाँ, यहाँ से उठाकर आपकी साइट के अंदर पेस्ट करो, आपकी विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर पेस्ट करो और ये सारी चीज़ मतलब, अम, प्रोग्राम रन करो तो ये ऑटोमेटिकली वो सारे काम कंप्लीट कर देगा। ओके, तो अभी क्या करेंगे हम लोग, अभी हम लोग एक आइकन बना लिए हैं और दो तीन हम लोगों ने आइकन यहाँ पे ऐड करते हैं। ओके, तो यहाँ पे चलेंगे हम लोग, आइकन्स लेंगे। तो यहाँ पे आपको आइकन कैसे मिलेगी उसके बारे में थोड़ी सी आपको बता देता हूँ। आपको गूगल में जाना है और लिखना है F A F A icon. Okay, यहाँ पे आपको पहली वाली जो लिंक्स मिल जाएगी ना, फॉन्ट ऑसम आइकन करके, उसके ऊपर क्लिक करो और जैसे ही क्लिक करोगे ना आपको वो आइकन्स वगैरह देखने को मिल जाएगी। ओके, यहाँ पे मैं ये आईडी कार्ड को लेता हूँ। आपको सिंपल जिस आइकन आपको चाहिए उस आइकन के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह की कोड निकल के आ जाएगी। बस इस कोड को कॉपी करो, आप जहाँ पे भी लगाना चाहते हो जाओ और उधर आप उसे पेस्ट करो। ओके, और यहाँ पे वो क्या चीज़ आपने डाली है उसकी यहाँ पे नेम ऐड करो। ओके, आईडी, आईडी कार्ड हम लोगों ने डाली है और ये एड्रेस बुक यहाँ पे जो नाम है यहाँ से आप लेके कॉपी करके अभी पेस्ट कर सकते हो। सेव करा मैंने, ये देखो हो गया ना। ये रही उसकी आउटपुट रही। अगर आप हम लोगों ने एड्रेस बुक यहाँ पे ऐड की है और यहाँ पे हम लोग ऐड किए आईडी कार्ड, तो जो भी चीज़ हम लोगों ने ऐड की है वो यहाँ पे आ गया। ओके, तो इस तरह आप आपकी साइट के अंदर उसे ऐड कर सकते हो वेरी इजीली, है ना। पी ये देखो हो गया। तो इस तरह आप आपकी साइट के अंदर इसे ऐड करके आउटपुट ले सकते हो वेरी इजीली। आपकी साइट की अगर लोडिंग स्पीड अगर अच्छी करना चाहते हो तो ये जो आइकन है आप उसे यूज़ करो, तो आपकी साइट की भी जो लुकिंग भी अच्छा रहेगा और जैसे कि अगर साइट की स्पीड भी आप लोग को बहुत अच्छा मिलेगा। ओके, तो अभी हम लोग अगर इस साइट की मतलब इसकी कलर वगैरह चेंज करेंगे, वो सारी चीज़ कैसे करेंगे, उसके लिए हम लोग सी एस एस के थ्रू से भी कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे मैं आई ऐड किया। ओके, उसके बाद उसकी मतलब कलर, कलर मैंने ऐड किया। कलर हम लोग यहाँ पे अगर ये रखते हैं ना तो उसे सेव करा मैंने। अभी उसकी आउटपुट देखेंगे क्या ये सही में काम कर रहा है क्या। ये देखो ये सही में काम कर रहा है। ओके, तो इस तरह आप बहुत इजीली ये सारी चीज़ कर सकते हो, कस्टमाइज़ कर सकते हो। ओके, अगर यहाँ पे मैंने तो आपको सारी चीज़ बता दी है, जो भी चीज़ आपको चाहिए वहाँ पे आके आप ऐड कर सकते हो। यहाँ पे कोड आपको मिल जाएगी, इस कोड को कॉपी पेस्ट करके आपकी साइट के अंदर उसे कस्टमाइज़ कर सकते हो। ओके, तो हम लोग जो नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे बहुत वो इंटरेस्टिंग पार्ट रहेगी, वो जितना वो हेल्पफुल है उतना ही आप इम्पोर्टेंट है। तो आपको वो जो चीज़ कंप्लीट करने में बहुत इंटरेस्टिंग वो चीज़ है, तो आप लोग को कंप्लीट करने में बहुत भी आसान भी होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका ख्याल जरूर रखिएगा। Bye bye.